Hello friends, welcome back my YouTube channel biology science. अध्यापक पात्रता परीक्षा के पर्यावरण अध्ययन के आज के अंक में आपका स्वागत है। आज के अंक में हम आप लोगों को किसी भी tet में पूछे जाने वाले पर्यावरण के कुछ प्रश्न तथा उनके उत्तर बताऊंगा जो tet की परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं, चाहे UPTET हो, CTET हो या कोई अन्य tet हो। तो किसी भी कंपटीशन के लिए मेरा वीडियो अंत तक ध्यान से देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, खाद्य पदार्थों के संरक्षण में प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन है नाइट्रिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, सोडियम बेंजोएट, बेंजोइक अम्ल। आंसर सी सोडियम बेंजोएट। अगला प्रश्न है, विटामिन ए है एस्कॉर्बिक अम्ल, टोकोफेरॉल, रेटिनॉल, साइनोकोबालामिन। आंसर सही होगा सी रेटिनॉल। अगला प्रश्न है, अस्थायी कठोर जल में घुले होते हैं। ऑप्शन है बेरियम सल्फेट, मैग्नीशियम व कैल्शियम के bicarbonate, magnesium sulphate, sodium chloride. Answer सही है बी मैग्नीशियम व कैल्शियम के बाइकार्बोनेट। अगला प्रश्न है, समुद्री जल से नमक निम्न विधि से तैयार किया जाता है। ऑप्शन ए ऊर्ध्वपातन द्वारा, वाष्पीकरण द्वारा, क्रिस्टलीकरण द्वारा, आसवन द्वारा। आंसर सही होगा बी वाष्पीकरण द्वारा। अगला प्रश्न है, वह पौधे जिसमें कभी पुष्प या बीज नहीं बनते हैं। ऑप्शन है orchids, gymnosperm, fern, angiosperm. Answer है सही सी फर्न। अगला प्रश्न है, नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट स्थित है चेन्नई में, कलकत्ता में, दिल्ली में, लखनऊ में। आंसर सही है बी कलकत्ता में। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सरोवर या झील में तेजी से वृद्धि करते हैं? ए सिंघाड़ा, बी हाइड्रोला, सी जलकुंभी, डी नागफनी। आंसर सही है सी जलकुंभी। अगला प्रश्न है, वनों को काटने का परिणाम होता है वर्षा एवं नमी में वृद्धि, मिट्टी का क्षरण एवं अनियंत्रित बाढ़, उष्णता में कमी, उपयुक्त में से कोई नहीं। आंसर सही है बी मिट्टी का क्षरण एवं अनियंत्रित बाढ़। अगला प्रश्न है, मरुस्थल में उगने वाले पौधे कहलाते हैं mesophytes, hydrophytes, xerophytes, halophytes. Answer सही होगा सी जीरोफाइट्स। अगला प्रश्न है, हमारा राष्ट्रीय वृक्ष है पीपल, बरगद, आम, पाकड़। आंसर सही होगा बी बरगद हमारा राष्ट्रीय वृक्ष है। अगला प्रश्न है, जीवाश्म नेशनल पार्क अवस्थित है केरल में, कर्नाटक में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में। आंसर सही होगा सी, मध्य प्रदेश के मंडला में जीवाश्म नेशनल पार्क अवस्थित है। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन यूनेस्को धरोहर स्थान है? ऑप्शन है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, चिल्का झील राष्ट्रीय उद्यान, केरल का पश्च जल। ऑप्शन सही होगा ए, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। निम्न में से किसे वृक्ष मानव कहा जाता है? Baba Amte, Chanti Prasad Bhatt, Richard Saint Barbe Baker, Sunderlal Bahuguna. Answer सही होगा सी, रिचर्ड सेंट बार्बेकर को। अगला प्रश्न है, सेंटीग्रेड एवं फ़ारेनहाइट स्केल में समान तापमान होता है माइनस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड, माइनस बत्तीस, माइनस दो सौ तिहत्तर, माइनस सौ डिग्री सेंटीग्रेड। आंसर सही होगा ए, माइनस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड। अगला प्रश्न है, किस पक्षी का आंख उसके मस्तिष्क से बड़ी होती है? ऑप्शन है तोता, झील, उल्लू, आस्ट्रिच। आंसर सही होगा डी, आस्ट्रिच की आंख उसके मस्तिष्क से बड़ी होती है। अगला प्रश्न है, उच्च दाब पर सोडा निर्माण हेतु जल में कौन सी गैस विलय की जाती है? ऑप्शन है CO2, O2, N2, H2। Answer सही होगा ए, CO2। अगला प्रश्न है, एक स्वस्थ मनुष्य को प्रतिदिन कितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है? ऑप्शन है 3600 कैलोरी, 2900 कैलोरी, 2400 कैलोरी, 1000 कैलोरी। आंसर सही होगा बी, 2900 कैलोरी। अगला प्रश्न है, कैल्शियम का सबसे अच्छा स्रोत होता है दूध, मांस, मक्खन, अंडा। आंसर सही होगा ए, दूध कैल्शियम का सबसे अच्छा स्रोत होता है। अगला प्रश्न है, कौन सा विटामिन गर्म करने पर नष्ट हो जाता है? ऑप्शन है vitamin A, vitamin B six, vitamin C, vitamin B one. Answer सही होगा सी, विटामिन सी को गर्म करने पर नष्ट हो जाती है। अगला प्रश्न है, स्तनधारियों की लार में कौन सा एंजाइम होता है? Rennin, protease, ptyalin, amylase. Answer सही होगा डी, एमाइलेज। अगला प्रश्न है, कौन से विटामिन जल में घुलनशील होते हैं? विटामिन ए एवं सी, विटामिन बी एवं सी, विटामिन बी एवं डी, विटामिन ए एवं डी। आंसर सही होगा बी, विटामिन बी एवं सी जल में घुलनशील विटामिन है, बाकी शेष विटामिन वसा में घुलनशील विटामिन होते हैं। अगला प्रश्न है, भोजन में लौह तत्व की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? एनीमिया, मधुमेह, मस्तिष्क ज्वर, वर्णांधता। ऑप्शन सही होगा ए, एनीमिया रोग भोजन में लौह तत्व की कमी से होता है।
अगला प्रश्न है, खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? सोडियम बेंजोएट, फिनाल, साइट्रिक अम्ल, एसिटिक अम्ल। ऑप्शन होगा सही ए, सोडियम बेंजोएट का। अगला प्रश्न है, मनुष्य के शरीर में सबसे अधिक कौन सा तत्व पाया जाता है? Nitrogen, carbon, hydrogen, oxygen. Option सही होगा डी, ऑक्सीजन। अगला प्रश्न है, शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? अदरक, लहसुन, मेथी, तुलसी। ऑप्शन सही होगा बी, लहसुन का प्रयोग कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करने के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न है, यदि सभी पौधे नष्ट हो जाएं तो जंतु भी मर जाएंगे। ठंडी हवा के अभाव से, भोजन के अभाव से, लकड़ी के अभाव से, ऑक्सीजन के अभाव से। आंसर सही होगा डी, ऑक्सीजन के अभाव से। अगला प्रश्न है, प्रोटीन सबसे अधिक होता है अरहर में, मटर में, सोयाबीन में, गेहूं में। आंसर सही होगा सी, सोयाबीन में सबसे अधिक प्रोटीन होता है। अगला प्रश्न है, केंद्रीय राष्ट्रीय वनस्पति संग्रहालय स्थित है देहरादून में, शिवपुर में, चेन्नई में, इलाहाबाद में। आंसर सही होगा बी, शिवपुर में, अर्थात कलकत्ता के शिवपुर में केंद्रीय राष्ट्रीय वनस्पति संग्रहालय स्थित है। अगला प्रश्न है, भोजन का ऊर्जा में परिवर्तन कोशिका के किस भाग में होता है? केंद्रक, क्लोरोप्लास्ट, राइबोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया। आंसर सही होगा डी, माइटोकॉन्ड्रिया में, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया ऊर्जा उत्पादन का केंद्र होती है। अगला प्रश्न है, प्रोटीन संश्लेषण कहाँ पर होता है? गाल्जी काय, राइबोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, सेंट्रोसोम। आंसर होगा बी, राइबोसोम, अर्थात प्रोटीन संश्लेषण का कार्य राइबोसोम करते हैं। अगला प्रश्न है, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है? New York, Paris, Geneva, London. Answer सही होगा सी, जेनेवा में। अगला प्रश्न है, वृक्ष की आयु ज्ञात करने की सबसे अच्छी विधि है शाखाओं की संख्या ज्ञात करना, वार्षिक वलयों की संख्या ज्ञात करना, वृक्ष पर उपस्थित पत्तियों की संख्या गिनना, वृक्ष का व्यास तथा ऊंचाई ज्ञात करना। आंसर सही होगा बी, वार्षिक वलयों की संख्या ज्ञात करना। अगला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण में ऊर्जा परिवर्तन का क्रम है विद्युत प्रकाश रासायनिक, प्रकाश रासायनिक, रासायनिक प्रकाश यांत्रिक, यांत्रिक प्रकाश। आंसर सही होगा बी, प्रकाश का रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन। अगला प्रश्न है, क्लोरोफिल निर्माण के लिए आवश्यक है कॉपर और जिंक, कैल्शियम और लोहा, जिंक और बोरान, लोहा और मैग्नीशियम। आंसर सही होगा डी, लोहा और मैग्नीशियम। अगला प्रश्न है, एक मनुष्य को भोजन में केवल दूध, अंडे तथा रोटी दिया जाता है, वह सामान्यतः रोगी होगा रिकेट्स रोग का, बेरी बेरी रोग का, स्कर्वी रोग का, रतौंधी का। आंसर सही होगा सी, स्कर्वी रोग का।
आशा है आप लोगों को सभी प्रश्न अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले अगले वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।